एक साधक अवस्था का स्रवण एक सिद्धा वस्था का स्रवण दो प्रकार के स्रवण अभी मन नहीं लगता सुनने में पर फिर भी स्रवण ही जीव के कल्यान का साधन है ऐसा बुद्धी ने निश्चे कर लिया इसलिए सब छोड़के कथा सुनने बैठ गए अभी स्वाद नहीं आया भगवान की कथा का सुनने बैठ गए मन लगए ना लगए सुनने बैठे सुनते सुनते में लगने लग जाएगा ये हुआ साधक अवस्था का स्रवन मन लगे या न लगे सुनने बैठ जाना सुनने में कथा का अच्छा लगने लग जाना ये बिशई अवस्था का स्रवन और अब सुनने में किंचित स्वाद आ जाए बिना सुने हमारी गती नहीं बिना स्रवन के कल्यान नहीं ये बात समझ में आ जाए और स्रवन हमारे जीवन का अंग बन जाए हम बिना सुने न रह सकें ये हुआ साधक अवस्था का स्रवन मने मुमुक्षा वस्था का स्रवन साधक अवस्था करते मुमुक्षा वस्था अब सिद्धा वस्था का स्रवन क्या है सिद्धा वस्था का स्रवन क्या है सिद्धा वस्था का स्रवन स्रवन नहीं होता स्रद्धा वस्था का स्रवन तो साक्षात लीला की रूप में प्रकट हो जाता इसी ब्रिजिकी घटना है प्रेम सरोबर पर श्री गोविंद लीलाम्रत का वर्णन एक महापुरुष कर रहे थे और इसी ब्रिंदावन के महान रसिक संत परम पुझ्य प्रातस मरनिय श्री बाबा बालकृष्णदासी महराज वे श्रवन करने के लिए बैठे थे लाल्टिन जला करके रात्री के समय और महाराज सुन रहे थे महाराज जो लीला सुना रहे थे उस लीला को बाबा बालकृष्णदासी प्रत्यक्ष दर्सन कर रहे थे इसको कहते हैं सिद्धा वस्था का स्रवन सिद्धा वस्था में पहुचा हुआ व्यक्ति जब कहता है अथवा सुनता है तो लोगों की दिष्टी में कहना सुनना होता है वस्तुता भगवान की लीला सामने प्रत्यक्ष प्रकट होती दिखाई पड़ती है इसलिए स्रवन करते ही भगवल लीला में प्रविष्ट हो जाना ये है सिद्धावस्था का स्रवन परम स्रद्धे स्रीमत स्वामी राम हर्षन दासी महराज उनका स्रवन सिद्धावस्था का स्रवन था कुछ भी सुनाने लग जाओ, उसी भाव में, उसी लीला में में स्थित हो जाते थे, ये है सिद्धा वस्था का स्रवन, पर निरास नहीं होना है, हम विशई हैं तो भी सुनें, विशई सुनते सुनते मुमुक्षू हो जाएंगे, साधक हो जाएंगे, और साधक की वस्था म में सुनना सुरू करेंगे तो कभी न कभी सिद्ध हो जाएंगे स्रवन करते ही भगवान की लीला हमारे नेत्रों के सामने प्रकट हो जाएगी हम भगवान की लीलाओं में प्रविष्ट हो जाएगे श्री सिताराम प्रतितिन सत्संग एवं दर्शन के लिए श्री महराजी के ओफिशल चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें